क्या हाल चाल दोस्तो आई होप आप सभी लोग मज़े में होंगे तो आज मैंने 500 से लेके 2000 के बीच में आने वाली जितनी भी वाचिस थी वो सभी मंगवाली जिनने आप आने वाली दिवाली या फिर डेली यूज पे पहन सकते हो लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक, शे में इसलिए शामिल किया है क्योंकि वैसे तो इसका प्राइस 2000 रुपे है, लेकिन मैंने इसे एक सीक्रेट वेबसाइट से बहुत ही सस्ते में खरीद लिया जो मैं आपको आगे बताऊंगा, उससे पहले इसके फीचर पर नजर डालें तो 1.3 इंची का एक बड़ा डिस्प बात कर लें इसके बैटरी बैकप की तो अप टू 7 डेस का बैटरी बैकप है, वहीं फुली चार्ज होने में ये वाच अराउंड एक से देड़ घंटे का टाइम लेती है, और हागर आप एक स्पोर्स परसन हो तो उस मोटीव से 60 से भी जादा स्पोर्स मोड भी मिलते हैं, बट ये सभी हेल्थ फीचर्स आपके किसी काम के नहीं है, क्योंकि ये वाच मेडिकल यूज के लिए नहीं बनी, बट हाँ फैशन के तोर पर आप इसे जरूर बाय कर सकते हो, नेक्स लिए आप चाहो तो छोटी मोटी कैलकुलेशन भी कर पाओगी, क्योगी कैलकुलेटर क फीचर जो मिलता है, देन आपके मनरणजन को ध्यान रखते हुए इस वाच में हैंस्टर नाम की एक गेम भी दी गई है, जिसमें आपको इस एनिमल को हैमर के थ्रू मारना होगा, एक इंपोर्टन चीज इस वाच में आपको ब्लूतुत कॉलिंग नहीं मिलेगी, बट हाँ स्मार्ट नोटिफिकेशन जरूर रिसीब होंगे, अब अगर मैं इसकी प्रैजिंग की बात कर लूँ तो ये वाच आपको पड़ेगी 800 रुपे की, जिसे मैंने इस रूटर शॉप नाम की वेबसाइट से मंगवाया है, वह यहाँ पर आपको स्मार्ट वाचिस के अलावा अलग-अलग गैजिट्स पर भी काफ़ी अच्छी डील्स मिल जाएंगी, और मैं शौक तो तब रह गया जब ये 2000 की टैक क्रोनो सिर्फ 800 रुपे की मिल रही थी, अगर आपको इन 800 रुपे पर भी 15 रुपे का एक्स्टर डिसकाउंट चीए, तो आपको जस्ट बाई वाल अप्शन पर क्लिक करके मेरा कूपन कोड यूज कर लेना है, जो आपको फ्रन्ट वाली स्क्रीन पर लिखा आ रहा होगा, कुछ ये स्टेप्स फॉलो करके आप 15 रुपे का एक्स्टर डिसकाउंट पा सकते हो, और हाँ मेरे कूपन कोड से प्रोड़क्ट और करने वाले ट है 2.01 इंचिस की एक SD डिस्पले, इवन इस वाच का जो यूई है वो भी मुझे काफी स्मूद लगा, बट हाँ क्राउं इसका वर्किंग नहीं है, आपको स्क्रोल करके वाच फेसीज चेंज करने पड़ेंगे, लेकिन स्मार्ट नोटिफिकेशन का सपोर्ट जरूर मिल ज डालें तो आप इस वाच में लाइफ क्रिकेट स्कोर्स चेक कर सकते हो, और कॉलिंग भी इस वाच में बढ़िया हो जाती है, इसके लावा बहुत सारे स्पोर्ट मोड भी दिये गये हैं, लेकिन आपके किसी काम के है नहीं, क्योंकि इस वाच के भी सेंसर रिलायवल नहीं मिन्स वाच खरीद कर वाच का पैसा वाच से ही निकालो, बैद अवे वाच आईपी 67 रसिस्टेंट भी है, तो पानी वगरे से टेंशन मत लेना, इवन ब्रैटनेस वगरे भी अच्छी मिलती है, तो टॉर्च वगरे भी जला सकते हो, चलिए बात कर लेते हैं इस वाच की तो ये आपको पढ़ने वाली है, सिर्फ बारा सो रुपे की, एंड इसका बाइ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट वाच की तरफ, ओल्रैट गाईज, थर्ड नमर पर मैंने रखा है, हैमरी की तरफ से आने वाली क्लासिक अब अगर मैं बात कर लूँ, इसकी डिस्पले की तो 2.01 इंच का लाज डिस्पले मिलता है, वो भी 240 x 296 के पिक्सल रेसुलूशन के साथ, वहीं जो पिक्सल की कॉलिटी है, वो इस प्राइज रेंज में काफी बढ़िया निकल कर आती है, बाकि ये वाच आईपी 67 रेटि जिनों तक चल जाती है, वहीं अच्छी बात तो ये है कि रखे रखे इस वाच का बैटरी डिनेज भी नहीं होता, मिन्स जब आप वाच को यूज करोगे ना तो उसी टैम भी बैटरी डिड़क्त होगी, ऐसे ही रखे रखे नहीं होगी, चली अब इसके मेन्यू श्यल्स क बात कर लेते हैं, जो भाई मेरे क्याल से अनेक्सपेक्टीड था, क्यूंकि भाई इस वाच के साथ आपको एट इन बिल्ड वाच फिजिस मिल जाएंगे, एंड सही बताओं तो भाई स्मूधनेस काफी नेक्स लेवल है, वो आप सामने देखी पारे होगे स्क्रीन पे, ब पासवर्ट सेट करने जैसे ऑप्शिन्स भी दिये गए हैं, एवन एमेजनसी के टाइम आप सो एस कॉलिंग भी कर सकते हो इस वाच में, वह इस वाच का मैक्सिमुम स्क्रीन ओफ टाइम 60 सेकंड का है, आगे गौर कर ले तो मल्टीपल स्पोर्स मोड दिये गए हैं, जो मे इसमें से फर्स्ट है ये 2048, जिसे आप सूड़कों से भी डिनोट कर सकते हो, मैंने ये गेम बचपन में बहुत खेली है, क्या आपने खेली है, कॉमेंट करके बताओ, देन लास्ट ली ये डाइस वाली गेम दी गई है, जिसे कैसे खेलना है मुझे नहीं पता, चलिए वाच आपको पड़ेगी सिर्फ फंदरा सो रुपेगी, जिसका बेस्ट बाइ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, भाई ये सेकिंड वाली वाच बहुत ही मस्त है, क्योंकि एक तो ये रगेड भी है, प्लस आपको इसमें अच्छे खासे फीचर्स भी मिल ज बिकॉज डिस्प्ले के चारो कॉर्नर्स पर आपको इन बिल्ट स्क्रूज मिल जाएगे, अब नजर डालेते हैं इसके कुछ बेसिक स्पेक्स पर, इस वाच के साथ हमें दी गई है 1.52 इंचीज की SD डिस्प्ले, वो भी 360 इंटू 360 के पिक्सल रेसुलूशन के साथ, इसके इसके कुछ बेसिक फिचर्स आई अब गौर कर लेते हैं मेन फिचर्स पर, जहां सबसे पहला फिचर हमें दिया गया है एक्टिविटीज चेक करने का, जिससे आपको यह पता चलेगा कि दिन भर में आपने कितनी एक्टिविटीज की, प्लस इस वाच के साथ हमें दिये ग वह इस वाच की सबसे मस चीज मुझे लगी, इसके साथ आने वाली 4 in-build games, जहां एक नमर पर हमें दी गई है Flappy Bird, इसमें आपको इस चिडिया की नईया को पार लगाना होता है, जो आप लगा सकते हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, देंसे की नमर पर आती है 2048, जो क अफिशल वेबसेट से बाय करना होगा, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अब बात कर लेते हैं, फर्स नमर पर आने वाली स्मार्ट वाच की, जिसका नाम है Firebolt Expandition, लिटरली इसे फर्स नमर पर रखने का मेंन मोटिव ये है कि इस वाच में आपको GPS ब्राकिंग मिलती है, वो भी एक बजट प्राइज रेंज में, अब अगर इसके फीचर्स पर गौर कर लिया जाए, तो इस वाच के साथ हमें दिया गया है 1.39 इंचिस का एक राउंड डिस्प्ले, लेकिन पीक सनलाइट में डिस्प्ले विजिबिलिटी उतनी खास नहीं ह इसके मेनु स्टेल्स पर नजर डाल ले तो इस वाच के साथ हमें आठ इन बिल्ड मेनु स्टेल्स दिये गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है, इसके लावा इसका तच रिस्पॉंसिप मुझे बेटर लगा, कोई लैग वगरा फिल नहीं हो रहा था, बट हाँ, ब प्रेकिंग और हाटेट मोनेटिंग जैसे फीचर्स तो मिलते हैं, बट यह आपके किसी काम के नहीं है, क्योंकि यह वाच मेडिकल यूज के लिए नहीं बनी, आगे आप चाहो तो ब्लुटूथ कॉलिंग वगरा इसली कर सकते हो, बट हाँ, आप साइकलिंग वाकिंग जै जिसमें से फोर्स नमर पराती है, यह 2048, जिससे आप सस्ती सूडू को भी कह सकते हो, यह बैटल चिप, जिससे आपको कुछ इस टैप से खेलना है, और फाइनल यह आती है, यह हैंस्टर, जिसमें आपको इस छोटे से जानवर को हैमर के थ्रू मारना होता है, चले गाईज जैसे आप इस यलो वाले बटन पर क्लिक करोगे, तो आपकी जो ट्रैकी है ना वो स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन उसके लिए आपको एप परमीशन में जाकर लोकेशन को इनेबल करना होगा, तब ही आप इस फीचर का यूज कर पाऊगे, वरना यह नहीं चलेगा, सो सब इस फीचर का प्रॉपर यूज करने के लिए आपका स्मार्टफोन आपके साथ होना चाहिए, तब ही आपको एकुरीट जीपीएस ट्रैकिंग निकाल कर देगा, इस वाच की प्रैसिंग की बात कर ले तो यह वाच आपको पड़ेगी दो हजार रुपे की, इन पाचों में हसते रहो, मुस्कुराते रहो, मिलते आपसे नेक्स वीडियो में